हेलो साथियों, कैसे हैं आप सभी? मैं विवेक एक बार फिर से आप सभी साथियों का आपके अपने परिवार Exampur में हार्दिक स्वागत करता हूं। हमें Exampur कलम से क्रांति। तो बच्चा हम लोग 2018 के जो भी इंपॉर्टेंट current affairs हैं, अर्थात जिसका मन है कि जो आपके पेपर के लिए थोड़ा सा भी इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो हम ये प्रीवियस ईयर कम current अफेयर कर रहे हैं और आज कोशिश रहेगी कि हम September 2018 को खत्म कर सकें। फिर से मेरी बात सुन लीजिए, आज September 2018 खत्म तो अक्टूबर नवंबर दिसंबर शुरू हो जाएगा। एक साल के current अफेयर कर रहे थे हम, जून से स्टार्ट किया था, जून जुलाई अगस्त खत्म, आज सितंबर भी खत्म, तो फिर क्या आ जाएगा अक्टूबर। अब बात करते हैं कल संडे है जैसे, तो कल संडे में दो इवेंट तो आपको पता है कि एक सुबह 11 बजे और एक दोपहर 2 बजे इंपॉर्टेंट, जिसमें आपको प्रेजेंस रहना है। एक सोचा सोचते हैं कि हम हर संडे जो अपना, जैसे पिछले भी संडे हमने 1 से 4 जुलाई का कुछ किया था, डीपली current affairs को स्टडी किया था जो 2019 के थे, क्योंकि साथ साथ ऐसा ना हो कि 2019 हमारे सर पर बोझ की तरह रहे, तो 4 से 10 जुलाई तक का या 12 या 15 जुलाई तक की कोशिश करेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट सुबह, ठीक है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज के इंपॉर्टेंट current affairs. पहला क्वेश्चन है कि first ever India tourism mart, India tourism mart 2018 का आयोजन कहां पर किया गया था? पहली बार इंडिया टूरिज्म मार्ट 2018 का आयोजन कहां पर किया गया था? तो बच्चा 16 से 18 सितंबर 2018 को, 16 टू 18 September 2018 को first ever India tourism mart का जो आयोजन किया गया वो कहां पर किया गया था? नई दिल्ली। कहां पर किया गया साथी? नई दिल्ली। चिकित्सा आवेदन के लिए, चिकित्सा आवेदन के लिए भारत में सबसे बड़ा साइक्लोट्रॉन साइक्लोन 30 को किस शहर में चालू हुआ? ये जो साइक्लोट्रॉन एक मशीन होती है, क्या होती है बच्चा? एक मशीन होती है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स आदि से जुड़ी हुई है। जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स है उससे जुड़ी हुई है। डिपार्टमेंट ऑफ एनर्जी ने लगाई है। ये किसने लगाई है? Department of energy. Cyclotron cyclone 30, ये आपने देखा होगा कि कुछ जैसे हमारे कैंसर होते हैं, वो जो कैंसर हैं वो रेडियो एक्टिव एलिमेंट आदि से ठीक होने के उनके चांस होते हैं, तो उसी की एप्लीकेशन है। सबसे कहां पे हुआ ये? कलकत्ता। साइक्लोट्रॉन साइक्लोन 30, ये सबसे साइक्लोन 30 नाम की मशीन है, एक साइक्लोट्रॉन है, उसका नाम क्या है? साइक्लोन 30। कहां पर कमीशन किया गया है? कोलकाता। कहां पर कमीशन किया गया बच्चा? कोलकाता। और किसका है? डिपार्टमेंट ऑफ Atomic energy, department of atomic energy. किस देश ने दुनिया की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन शुरू की है? तो आपको पता है फ्रांस फ्रांस की कंपनी है एल्स्टॉम, उसने बनाई और स्टार्ट कहाँ पर हुई है? जर्मनी में। फ्रांस की एक कंपनी है एल्स्टॉम, उसने ये बनाई है और स्टार्ट कहाँ पे की है? जर्मनी में। तो वर्ल्ड की पहली हाइड्रोजन संचालित ट्रेन कहाँ पर स्टार्ट हुई है? जर्मनी में स्टार्ट हुई है। मैक्सिको के 128वें राष्ट्रीय दिवस, मैक्सिको के 128वें राष्ट्रीय दिवस की पूर्व संध्या पर भारत में मैक्सिको के राजदूत सुश्री मेलवा प्रिया द्वारा एजटेक ईगल के मैक्सिकन आदेश अर्थात order of the Aztec eagle से किसको सम्मानित किया गया? Order of the Aztec eagle. तो एक कल भी हमने क्वेश्चन किया था, doctor Raghuram Rajan, JK tyre and industries, जो जेके टायर के ऐड आते हैं उसके चेयरमैन है डॉक्टर रघुराम राजन। आगे आ जाता है ईरान में, ईरान में एशिया की सबसे ऊंची ज्वालामुखी चोटी माउंट दमावंद पर चढ़कर इतिहास रचने वाले दो भारतीयों का नाम बताइए। अर्थात पिछले वर्ष दो इंडियंस थे जो ईरान की highest volcanic peak Mount Damavand पर जिन्होंने समिट किया था, जिसको फतेह किया था। तो इनका नाम है सत्यरूप, सत्यरूप सिद्धांत एंड मौसमी खटुआ। सत्यरूप सिद्धांत व मौसमी खटुआ, ये दो व्यक्ति हैं जिन्होंने एशिया की सबसे ऊंची, एशिया की सबसे ऊंची माउंट दमावंद पर चढ़ने वाले दो भारतीय बने हैं। क्या नाम है इनका? सत्यरूप सिद्धांत और मौसमी खटुआ। अभी 2019 में क्या हुआ कि जो सत्यरूप सिद्धांत है, ये सातों की सातों जो बड़ी चोटी हैं उन पर चढ़ने वाले भी भारतीय बने। तो आंसर क्या आ जाता है? सत्यरूप सिद्धांत व मौसमी खटुआ, माउंट दमावंड, ईरान। आगे आ जाता है लंदन में ABPL, London में एशियन बिजनेस पब्लिकेशंस लिमिटेड द्वारा अवार्ड दिया गया। तो किस स्कॉटलैंड यार्ड के पहले Indian origin counter terrorism chief जिन्हें Asian achievers award in uniform and civil category का अवार्ड दिया गया? तो देखिए, जैसे हमारी दिल्ली पुलिस, इसी तरह जैसे अमेरिका की FBI, इसी तरह लंदन की स्कॉटलैंड यार्ड होती है। इंग्लैंड की कौन सी पुलिस होती है? Scotland Yard. उसके पहले Indian origin counter terrorism person जो है उन्हें क्या दिया गया बच्चा? उन्हें एशियन अचीवर्स, मतलब एशिया का कोई व्यक्ति जिसने यूनिफॉर्म या सिविल सर्विसेज इंग्लैंड में काम करते हुए कोई बेहतरीन काम किया है, तो इनका नाम है नील बसु। क्या नाम है बच्चा? नील बसु। नील बसु जी को यह अवार्ड दिया गया है। ये स्कॉटलैंड यार्ड के पहले Indian origin counter terrorism chief है। चलिए आगे आ जाता है, गृह सचिव राजीव गौबा द्वारा सुरक्षा मंजूरी देने के संबंध में इनमें से कौन सा पोर्टल शुरू किया गया? तो पिछले साल ई सहज नाम का पोर्टल शुरू किया गया, जिससे कि सिक्योरिटी क्लियरेंस आप पोर्टल के थ्रू बहुत ही आसानी से प्राप्त कर सकें। आगे आ जाता है, किस राज्य ने प्रदूषण को कम करने के लिए राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के नियामक प्रयासों का समर्थन करने के लिए स्टार रेटिंग कैटेगरी स्टार्ट की है? तो एयर पॉल्यूशन को खत्म करने के लिए, एयर पॉल्यूशन को खत्म करने के लिए स्टार रेटिंग प्रोग्राम, जो उद्योग धंधे होते हैं उनके लिए स्टार रेटिंग प्रोग्राम ये किस राज्य ने शुरू किया है? तो स्टार रेटिंग प्रोग्राम ये किस राज्य ने शुरू किया है छोटे? ये उड़ीसा सरकार ने शुरू किया है। किसने शुरू किया बच्चा? उड़ीसा सरकार। कालिया योजना, गोप बंधु योजना, ये सब भी किसकी है? उड़ीसा सरकार की योजना है। आगे आ जाता है, प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी वीर नरेंद्र साई पर कौन से एयरपोर्ट का नाम रखा गया है? तो झारसुगुड़ा एयरपोर्ट का नाम किसके नाम पर रखा गया है? वीर सुरेंद्र साई के नाम पर। इसका उद्घाटन पिछले वर्ष प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया था। यह किस राज्य में? तो झारसुगुड़ा एयरपोर्ट साथियों उड़ीसा राज्य में। कहां पर है बच्चा? उड़ीसा राज्य में। जिसका नाम किस पर रखा गया? अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता सेनानी वीर सुरेंद्र साई के नाम पर, वीर सुरेंद्र साई के नाम पर। आगे आ जाता है कि हाल ही में हरियाणा सरकार ने किस नदी पर किसाऊ बांध बनाने की मंजूरी दी है? किसाऊ बांध बनाने की मंजूरी कौन सी नदी पर दी है हरियाणा सरकार ने? तो एक चीज क्लियर आती है, जो रावी व्यास है ये हरियाणा में से नहीं गुजरती, पंजाब से। जो कावेरी है ये कहाँ की नदी रह जाती है? ये रह जाती है दक्षिण भारत की। तो एक नदी हम कभी-कभी पढ़ते हैं कि जो टोंस नदी है ये यमुना की सहायक नदी है, और यमुना जो है ये हरियाणा के बॉर्डर, हरियाणा और यूपी के बीच में बॉर्डर बनाते हुए गुजरती है, गुजरती नहीं गुजरती है। तो कहीं पर एक चीज आके रुक जाती है, क्या रुक जाती है? कि जो किसाऊ डैम है ये कौन सी नदी पर बना हो सकता है? टोंस नदी पर। एकदम सही। चलिए अगला आ जाता है कि जो हमारा एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया है, ये श्रीलंका में किस हवाई अड्डे का विकास करेगी? जो हमारी एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया है, ये श्रीलंका में किस प्रोजेक्ट को सपोर्ट कर रही है? तो इसका नाम है बच्चा पलेली एयरपोर्ट। क्या नाम है? नॉर्दर्न श्रीलंका या उत्तरी श्रीलंका का पलाली एयरपोर्ट। उत्तरी, सभी लोग आंसर दीजिए, उत्तरी श्रीलंका का पलाली एयरपोर्ट। आगे आ जाता है, एशियाई खेलों में दो रजत पदक जीतने वाले, एशियाई खेलों में दो रजत पदक जीतने वाली स्प्रिंटर दूती चंद, दूती चंद के ऊपर एक लेखक कौन सी पुस्तक लिख रहा है? इनमें से कौन से लेखक है जो दूती चंद जी के ऊपर, दूती चंद जी के ऊपर, बिल्कुल सही, दूती चंद जी के ऊपर पुस्तक लिख रहे हैं, दूती चंद जी के ऊपर पुस्तक लिख रहे हैं। दूती चंद जी के ऊपर, दूती चंद एशियाई खेलों में दो सिल्वर मेडल जीते थे। आप में से कोई बताएगा कि कौन-कौन से गेम्स में जीते थे, कौन-कौन से एथलेटिक्स में, कितने कितने मीटर के खेलों में? सबसे पहले तो एशियाई खेलों को इतनी बार बता चुके हैं कि याद रखने लायक कम से कम, अब भी आंसर नहीं आते तो अब तो बहुत ही ज्यादा दिक्कत है, अब तो बहुत ही ज्यादा दिक्कत है कम से कम। एकदम सही, स्टोरी सो फार है इसका नाम, story so far, Sudeep Mishra. Story so far, ये सुदीप मिश्रा ना करके इनका नाम संदीप मिश्रा है। क्या नाम है? Sandeep Mishra, Sandeep Mishra. Story so far, ये दूती चंद जी की स्टोरी है। स्टोरी सो फार बहुत ही मेहनत से और बहुत ही मोटिवेटेड स्टोरी है, शानदार, कि कितनी भी कठिनाई आए लेकिन हार मत, हार मत, हार मत, वो वाली बात। Dutee Chand, story so far, Sandeep Mishra ji के साथ। आगे आ जाते हैं कि which Indian actor received the Smita Patil memorial award at Priyadarshini academy चौंतीसवां ग्लोबल अवार्ड्स। मुंबई में पिछले वर्ष स्मिता पाटिल मेमोरियल अवार्ड ये इनमें से किसको दिया गया? स्मिता पाटिल Memorial award last year किसको दिया गया? स्मिता पाटिल मेमोरियल अवार्ड मुंबई में ये किसको दिया गया? स्मिता पाटिल मेमोरियल अवार्ड ये किसको दिया गया? बिल्कुल सही, Anushka Sharma. Smita Patil memorial award last year Anushka Sharma ji को दिया गया। और ये भी आपको पता है कि वरुण धवन और अनुष्का शर्मा जी को लास्ट ईयर स्किल इंडिया का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था। आगे आ जाता है कि उस व्यक्ति का नाम बताइए जो फर्स्ट प्राइवेट मून टूरिस्ट, अर्थात प्रथम ऐसा व्यक्ति जो टूरिस्ट के तौर पर मून का चक्कर लगाएगा और उसके साथ बहुत सारे फ्री में आर्टिस्ट भी जाएँगे। तो name the person who will be the first private moon tourist, जो कि स्पेस एक्स नाम की जो कंपनी है एलन मस्क की, उसके बिग फाल्कन रॉकेट पर मून के चारों तरफ 2023 में चक्कर लगाएगा। तो इनका नाम है यासाकू माइजावा। यासाकू माइजावा ये जापानी, जापान के एक वेल्दी पर्सन है, जापान के एक बहुत ही अमीर पर्सन है युसाकू माइजावा, युसाकू मेजवा भी कह सकते हो। तो 2023 में मून पर जाने वाला पहला निजी पर्यटक कौन बनेगा? युसाकू मेजवा, युसाकू मेजवा। आगे आ जाता है वर्ल्ड अल्जाइमर दिवस। अल्जाइमर न्यूरॉन्स की बीमारी है, माइंड की बीमारी है। किसकी बीमारी है? माइंड की बीमारी है, न्यूरॉन्स की बीमारी है, न्यूरॉन्स की बीमारी है। तो वही आपको बताना है कि अल्जाइमर दिवस कब मनाया जाता है। तो एक बात आप याद रखिएगा बच्चा कि ये जो 21 सितंबर है, 21 सितंबर को दो दिवस मनाए जाते हैं। 21 सितंबर को दो चीजें, एक तो वर्ल्ड अल्जाइमर दिवस और दूसरा होता है international day of peace. International day of peace, international day of peace, international day of peace अर्थात शांति का, शांति का अंतर्राष्ट्रीय दिन 21 सितंबर, 21 सितंबर। अल्जाइमर में हम लोग याददाश्त कमजोर होती जाती है। आगे आ जाते हैं मद्रास, मद्रास पहला स्टेट बताइए नॉर्थ ईस्ट में जिसने smart e public distribution system E P D S launch किया है, जो कि मद्रास सिक्योरिटी प्रिंटर्स नाम की कंपनी ने जिसका डेवलपमेंट किया है। मद्रास सिक्योरिटी कंपनी नाम, मद्रास सिक्योरिटी प्रिंटर्स नाम की कंपनी ने इसका क्या किया है? डेवलपमेंट किया है। ई पी डी एस लागू करने वाला पहला राज्य है।
उत्तर उत्तर पूर्व भारत का ईपीडीएस बताइए बच्चा। बहुत अच्छे। तो ये है अरुणाचल प्रदेश। ये कौन सा बच्चा? अरुणाचल प्रदेश। भारत का पहला राज्य है उत्तर पूर्व भारत का जिसने ये ईपीडीएस सिस्टम शुरू किया है और डेवलप किया किसने उसने? उस ईपीडीएस सिस्टम को डेवलप किसने किया है? Madras security printers, Madras security printers. आगे आ जाती है महाबिज। महाबीज नहीं है ये, महाबिज। महाबिज का मतलब होता है कि बिग बिजनेस अपॉर्चुनिटी। महाबिज 2000 नाम के अंतरराष्ट्रीय international business conference, international business conference ये कहां पर हुई है? महाबिज नाम की इंटरनेशनल बिजनेस कॉन्फ्रेंस ये कहां पर आयोजित की गई है बच्चा? तो ये 12 से 13 अक्टूबर 2018 दुबई, यूनाइटेड अरब अमीरात के दुबई शहर में आयोजित की गई है। कहां पर आयोजित की गई है बच्चा? दुबई। इंटरनेशनल बिजनेस कॉन्फ्रेंस, जिसका नाम क्या है? महाबिज। जिसका नाम क्या है? महाबिज। विश्व गुलाब दिवस या विश्व कैंसर दिवस अर्थात वर्ल्ड कैंसर फ्री डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड कैंसर फ्री डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड कैंसर फ्री डे कब मनाया जाता है बताइए? वर्ल्ड कैंसर फ्री डे, और यहीं से आपका क्वेश्चन हो जाता है। इसी दिन भारत में, इसी दिन भारत में राइनो डे भी मनाया जाता है। तो ये September 22, सितंबर 22 को राइनो डे भी मनाया जाता है। Rose day, world rose day अर्थात cancer free day, cancer free day को वर्ल्ड रोज डे के नाम से भी जाना जाता है। ये एक तरीके का मतलब, ये जो कैंसर पेशेंट हैं उनके अंदर एक आत्मविश्वास की भावना जगाने के उद्देश्य से इस दिन राइनो दिवस भी मनाया जाता है। विश्व गुलाब या कैंसर मुक्त दिवस 22 दिसंबर को मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 19 आ जाता है, असम सरकार ने राइनो डे, असम सरकार ने राइनो डे कब मनाने का निर्णय लिया है? तो असम गवर्नमेंट ने राइनो डे 22 सितंबर को मनाने का निर्णय लिया है। आपको पता है कि काजीरंगा नेशनल पार्क असम का वन हॉर्न, एक सींग वाले गैंडे के लिए बहुत फेमस है, असम काजीरंगा नेशनल पार्क। तो 22 सितंबर को राइनो डे मनाने का निर्णय लिया गया है। आगे आ जाता है, किस भारतीय अभिनेत्री को 4 साल की अवधि के लिए नेपाल पर्यटन के प्रचार के लिए सद्भावना राजदूत अर्थात गुडविल एम्बेसडर नियुक्त किया गया है नेपाली टूरिज्म का 4 साल के लिए? तो इनका नाम है जया प्रदा। अभिनेत्री जया प्रदा जी को नेपाल टूरिज्म का गुडविल एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। कौन? जया प्रदा। आगे आ जाता है, पहली बार साइन लैंग्वेज के अंतर्राष्ट्रीय दिवस का विषय क्या था? तो आपको पता है कि जो मूक बधिर लोग होते हैं वो किसमें बात करते हैं? साइन लैंग्वेज में बात करते हैं, जो इशारों की भाषा होती है। इसका जो इंटरनेशनल डे है उसका विषय क्या था? साइन लैंग्वेज का international day of sign languages 23 सितंबर को मनाया जाता है। बिल्कुल सही। With sign language everyone is included, with sign language everyone is included, with sign language everyone is included. ये 23 सितंबर को मनाया जाता है वर्ल्ड या international day of sign languages. इसकी पिछली बार की थीम थी कि with sign language everyone is included. आगे आ जाते हैं, दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा, दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा के शताब्दी समारोह का उद्घाटन कहाँ किया गया? दक्षिण भारत, एक तो इसमें आपको, एक तो इसमें आपको हिंट दे दिया गया दक्षिण भारत का कि दक्षिण भारत में रामनाथ कोविंद जी ने किया है, तो वहीं से अब आपको समझना चाहिए कि दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा, दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा, बताइए तो इसका जो शताब्दी समारोह का उद्घाटन है ये नई दिल्ली में किया गया। कहां पे किया गया? नई दिल्ली। दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा के शताब्दी समारोह का उद्घाटन नई दिल्ली में किया गया। सिक्किम का पहला हवाई अड्डा और भारत का सौवां हवाई अड्डा, ये भी कई बार क्वेश्चन आया है। ये कहां पर खोला गया, ये इसका नाम क्या है, इसका नाम क्या है और ये किस राज्य में? ना राज्य तो हो गया सिक्किम, सिक्किम का पहला हवाई अड्डा और भारत का सौवां। ये बच्चा, इसका नाम है पैक्योंग एयरपोर्ट। क्या नाम है? पैक्योंग एयरपोर्ट। सिक्किम का पैक्योंग एयरपोर्ट, सिक्किम का पैक्योंग एयरपोर्ट, ये भारत का सौवां और सिक्किम का पहला एयरपोर्ट बना है। उससे पहले सिक्किम में कोई एयरपोर्ट नहीं था। आगे आ जाता है, किस भारतीय पहलवान ने 17 से 23 सितंबर तक ट्रिनवा स्लोवाकिया, ट्रिनवा नाम की एक जगह है स्लोवाकिया में, वहां पर आयोजित, वहां पर आयोजित world wrestling championship, world wrestling championship के सत्तावन केजी, और ये जूनियर वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप है, इसके 57 केजी में 57 केजी में रजत पदक या सिल्वर मेडल जीता, रजत पदक या सिल्वर मेडल जीता मेंस फ्री स्टाइल में। तो देखिए जो पिछले साल world junior world wrestling championship हुई थी स्लोवाकिया, इसमें सात मेडल आए थे, चार सिल्वर तीन ब्रॉन्ज। चार कैसे थे? सिल्वर और तीन थे ब्रॉन्ज मेडल, चार सिल्वर तीन ब्रॉन्ज। सिल्वर देखे तो नवीन सिहाग, दीपक पूनिया और विजय, सत्तावन छियासी और साठ केजी में, सत्तावन छियासी और साठ। नवीन सिहाग ने सत्तावन केजी में, नवीन सिहाग ने सत्तावन केजी में। उसके अलावा दीपक पूनिया, विजय और साजन, दीपक पूनिया, विजय और साजन। तो देखिए दीपक पूनिया जी ने जीता है छियासी, दीपक पूनिया जी ने किसमें जीता है? छियासी केजी में। इन्होंने सत्तर केजी में, सतहत्तर, इन्होंने सतहत्तर केजी में और इन्होंने छियासठ केजी में, छियासठ केजी में। आपसे क्वेश्चन 57 केजी का था, तो आंसर क्या हो जाएगा? नवीन सिहाग, नवीन सिहाग। तो चार सिल्वर तीन ब्रॉन्ज कहां पे हुई है? Trnava, junior world wrestling championship, junior world wrestling championship. आगे आ जाता है इंदिरा गांधी वेलोड्रोम में आयोजित होने वाले पांचवें ट्रैक एशिया कप साइकिलिंग में, पांचवा ट्रैक एशिया कप साइकिलिंग में किस देश ने शीर्ष स्थान या कौन सा दो, कौन सा देश टॉप पर रहा है? इसमें 12 कंट्रियों ने पार्टिसिपेट किया है और भारत 6 गोल्ड, 5 सिल्वर और 2 ब्रॉन्ज के साथ, 6 गोल्ड, 5 सिल्वर और 2 ब्रॉन्ज, 6 गोल्ड, 5 सिल्वर, 6 तो गोल्ड, 5 सिल्वर और 2 ब्रॉन्ज के साथ कुल 13 मेडल के साथ इसमें नंबर 1 पर रहा है। इंदिरा गांधी वेलोड्रोम में जो 21 से 23 सितंबर पिछले साल ट्रैक एशिया कप साइकिलिंग पांचवी, इसमें भारत शीर्ष पर रहा है। सेकंड नंबर पर इंडोनेशिया रहा है, सेकंड नंबर पर इंडोनेशिया। इंडिया इसमें फर्स्ट नंबर पर रहा है। इंडिया इसमें कितने नंबर पर रहा है बच्चा? फर्स्ट नंबर पर रहा है। आगे आ जाता है FIFA, FIFA women Ballon d'Or, जो विश्व के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर होते हैं उन्हें पहले मेन श्रेणी में दिया जाता था। अब की बार पहली बार वुमेन श्रेणी में देने की बात तय की गई। वुमेन श्रेणी में ये पुरस्कार देने की बात तय की गई पहली बार। और ये आपको बताना है कि किसको मिला फर्स्ट टाइम, किसको मिला फर्स्ट अवार्ड, किसको मिला? एकदम सही, ये हैं एडा हेजरबर्ग। एडा हेजरबर्ग, ये जो फर्स्ट अवार्ड मिला है ये किसको मिला है बच्चा? एडा हेजरबर्ग को मिला है, जो कि नॉर्वे की फुटबॉलर हैं। तो फीफा जो फ्रांस की फुट, फ्रांस की फुटबॉल संस्था है, फीफा के अंतर्गत जो फ्रांस फुटबॉल है ये अवार्ड देती है, ये बैलन डी और अवार्ड देती है सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर को। 2018 में पहली बार वुमन को भी दिया जाना शुरू किया गया और पहला अवार्ड जो मिला है ये नॉर्वे की अडा हेजरबर्ग को मिला है। किसको मिला है? अडा हेजरबर्ग, नॉर्वे। किसको मिला है बच्चा? एडा हेजरबर्ग, नॉर्वे, जिसकी राजधानी ओस्लो है। तो एडा हेजरबर्ग ये नॉर्वे की, ये नॉर्वे की फुटबॉल खिलाड़ी हैं, इन्हें ये अवार्ड मिला है एडा हेजरबर्ग जी को। FIFA international de football association ये फ्रांस देती है। कौन सी देती है? फ्रांस फुटबॉल इस अवार्ड को। कौन सी फुटबॉल देती है बच्चा? French football. चलिए आगे आ जाते हैं। उपराष्ट्रपति ने Indian culinary institute, Indian culinary institute का उद्घाटन कहां पर किया है? इंडियन कलिनरी इंस्टीट्यूट का हेड उद्घाटन कहां पर किया है? Indian culinary institute, Indian culinary institute का उद्घाटन कहां पर किया है? उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू जी ने इंडियन कलिनरी इंस्टीट्यूट, एकदम सही बच्चा, इसका उद्घाटन, इसका उद्घाटन तिरुपति आंध्र प्रदेश में किया गया है। कहां पर किया गया है? तिरुपति आंध्र प्रदेश, तिरुपति आंध्र प्रदेश में इसका हेड उद्घाटन किया गया है। तिरुपति आंध्र प्रदेश। आपको एक बात बताइए कि जो आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश का तिरुपति बालाजी मंदिर है, जिसे तिरुपति बालाजी मंदिर, वो कौन सी पहाड़ियों में स्थित है? ये आप होमवर्क में लिख लीजिए। आंध्र प्रदेश का तो तिरुपति बालाजी मंदिर है, ये किस किन पहाड़ियों में स्थित है? आगे आ जाते हैं। एक क्षुद्र ग्रह है रोएगु। एक क्षुद्र ग्रह कौन सा? रोएगु, अर्थात एक एस्टेरॉयड है। वहां पर संसार की पहली कंट्री कौन सी बन गई है जिसने दो रोबोटिक रोवर उतारे हैं? रोवर मतलब जैसा भारत अपना गगनयान, वो चंद्रयान भेज रहा था तो उसमें एक तो रोवर था और एक लैंडर था। रोवर का नाम क्या था? प्रज्ञान। इसी तरह इसने Minerva second one, one A और रोवर वन बी ये उतारे हैं और ये करने वाला ये वर्ल्ड का पहला कंट्री बन गई है। ऐसा करने वाला ये वर्ल्ड की पहली कंट्री बन गई है जिसने किसी क्षुद्र ग्रह पर अपने दो रोबोट उतार दिए हों। तो इसका नाम है जापान। कौन सा देश है? जापान। जापान की जो स्पेस एजेंसी होती है उसका नाम होता है साथी जाक्सा। उसका नाम क्या होता है? जाक्सा। इंग्लैंड में फीफा बेस्ट खिलाड़ी का अवार्ड किसने जीता? फीफा बेस्ट प्लेयर का अवार्ड किसने जीता? तो फीफा बेस्ट प्लेयर का अवार्ड ये लूका मॉड्रिच, जो कि क्रोएशिया की फुटबॉल टीम के कप्तान है, लूका मॉड्रिच जी ने अवार्ड जीता। लूका मॉड्रिच। आगे आ जाता है बेलग्रेड सर्बिया में आयोजित, बेलग्रेड सर्बिया में आयोजित सर्बिया जूनियर और कैडेट ओपन में एकल खिताब किसने जीता? सर्बिया में टेबल टेनिस का खिताब किसने जीता? तो इनका नाम है पायस जैन। पिछले साल सर्बिया के बेलग्रेड में आयोजित cadet boys single title in 2018 Serbia junior and cadet open table tennis का सिंगल्स टाइटल किसने जीता? पायस जैन ने जीता। किसने जीता? पायस जैन। तेरहवीं सिलेसियन, थर्टींथ सिलेसियन महिला वुमेन बॉक्सिंग चैंपियनशिप पिछले साल कहां पर आयोजित हुई? सिलेशियन वुमेन बॉक्सिंग चैंपियनशिप ये कहां पर आयोजित की गई? ये कहां पर आयोजित की गई? जिसमें एमसी मैरी कॉम जी ने गोल्ड जीता, मनीषा ने सिल्वर मेडल जीता और चार हमने ब्रॉन्ज मेडल जीते, चार हमने ब्रॉन्ज मेडल। और यूथ कंपटीशन में ज्योतिया गुलिया ने गोल्ड मेडल जीता और ये इकलौती ज्योति गुलिया जो है ये अर्जेंटीना के यूथ ओलंपिक्स में क्वालिफाई करने वाली इकलौती महिला है। जूनियर कंपटीशन में भारत ने तेरह मेडल जीते, छह गोल्ड, छह सिल्वर, एक ब्रॉन्ज और बड़े में दो, मतलब चार, एक गोल्ड, एक सिल्वर, दो ब्रॉन्ज। तो कहां पर हुआ था ये? सिल सिलेशियन वुमेन बॉक्सिंग चैंपियनशिप ये हुआ था गिलीवाइस पोलैंड। कहां पर हुआ है? गिलविस पोलैंड। थोड़ा थोड़ा आपको याद होना चाहिए कि ये टूर्नामेंट कहां पर हुआ है, गिलविस पोलैंड। आगे आ जाता है कि संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरस ने किस दशक को नेल्सन मंडेला शांति का दशक, अर्थात कौन सी डिकेड को Nelson Mandela decade of peace घोषित किया है? नेल्सन मंडेला दशक शांति का, अर्थात नेल्सन मंडेला शांति का दशक कौन सी? तो 2019 से 2028 को, डिकेड मतलब दशक मतलब 10 साल को नेल्सन मंडेला शांति का दशक घोषित किया गया है। एक क्वेश्चन और होमवर्क लिख लीजिए कि नेल्सन मंडेला जी को किस वर्ष भारत रत्न दिया गया? नेल्सन मंडेला जी को किस साल भारत रत्न से सम्मानित किया गया? और ऐसा होने वाले दूसरे विदेशी व्यक्ति बने। आगे आ जाता है जेल सुधारों के लिए जो सर्वोच्च न्यायालय की तीन सदस्यीय उच्च कमेटी है, सर्वोच्च न्यायालय की तीन सदस्यीय उच्च कमेटी है, उसके हेड कौन से हैं? जेल सुधारों के लिए पिछले साल सुप्रीम कोर्ट ने एक कमेटी बनाई तीन सदस्यों की कि जेल में जो ये कंडीशंस हैं इनको और बेहतर कैसे बनाया जाए, इसके लिए कमेटी बनाई। आपको वही बताना है बच्चा कि उस कमेटी का हेड कौन सा है, उस कमेटी का हेड कौन है। एकदम सही, उस कमेटी का हेड है बच्चा justice Amitav, justice Amitav Roy, justice Amitav Roy. ये देंगे कि कैसे जो जनसंख्या बढ़ती जा रही है, जो पब्लिक बढ़ती जा रही है जेलों में, उसको कैसे बेहतर कर सकें, ह्यूमन राइट्स को कैसे अच्छा कर सकें, वुमेन प्रिजनर को कैसे और अच्छी सुविधाएं दे सकें। तो जस्टिस अमिताभ रॉय ने, रॉय की अध्यक्षता में ये सुप्रीम कोर्ट ने तीन सदस्यीय कमेटी बनाई थी जेल सुधारों के लिए। किसके लिए? जेल सुधार। इंद्र जात्रा फेस्टिवल, अच्छी बारिश के लिए इंद्र जात्रा फेस्टिवल ये कहाँ शुरू हुआ है? अच्छी बारिश के लिए। इसका मतलब जो इंद्र है वो गुड हार्वेस्ट का देवता, रेन एंड गुड हार्वेस्ट का देवता माना जाता है। तो इंद्र जात्रा फेस्टिवल कहाँ पर मनाया जाता है बच्चा? ये काठमांडू नेपाल में मनाया जाता है। इंद्र जात्रा फेस्टिवल ये काठमांडू नेपाल में मनाया जाता है। आगे आ जाते हैं इंस्टाग्राम के को फाउंडर, जिसे फेसबुक ने खरीद लिया था, व्हाट्सएप को भी फेसबुक ने, फेसबुक के सीईओ, अच्छा अर्थात इंस्टा मतलब कहने का मतलब है इंस्टाग्राम के सह संस्थापक को फाउंडर, जिन्होंने इंस्टाग्राम के सीईओ के पद से इस्तीफा दे दिया है। इंस्टाग्राम के सीईओ पद से इस्तीफा दे दिया गया है।
बताइए। तो इनका नाम है Kevin Systrom and Mike Krieger. Kevin Systrom and Mike Krieger, ये दो व्यक्तियों ने दिया है, Kevin Systrom and Mike Krieger. Mike Krieger, इन लोगों ने इंस्टाग्राम के सीईओ पद से इस्तीफा दिया है। केविन सिस्ट्रोम, केविन, ये जो केविन क्रीगर हैं ये चीफ टेक्निकल ऑफिसर हैं सीटीओ, और जो केविन सिस्ट्रोम है ये चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं, ये चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं। इसे 2010 में बनाया गया था और 2012 में एक बिलियन डॉलर में इसे इंस्टाग्राम को फेसबुक ने खरीद लिया था। आगे आ जाता है JSL, zoological, zoological survey, zoological society of London ने किस पक्षी को विश्व का सबसे बड़ा पक्षी, पहले विश्व का सबसे बड़ा पक्षी कौन सा हुआ करता है, तो विश्व का सबसे बड़ा पक्षी का खिताब अब किसको दिया गया है बताइए। विश्व का सबसे बड़ा पक्षी का अवार्ड किसको दिया गया है? 800 केजी का होता है लगभग। ये है वोरोम्ब टाइटन। ये कहां पर है? वोरोम्ब टाइटन, विश्व का सबसे बड़ा पक्षी वोरोम्ब टाइटन, वोरोम्ब टाइटन। आगे आ जाता है राष्ट्रीय साहित्य और बौद्धिक सम्मेलन, अर्थात national literature and national literary and intellectual conference, national literary and intellectual conference, इसको एम वेंकैया नायडू जी ने इनॉग्रेट किया है। और इस कॉन्फ्रेंस का नाम क्या रखा गया? इस कॉन्फ्रेंस का नाम रखा गया लोक मंथन। क्या नाम रखा गया? लोक मंथन 2018। इसका आयोजन कहां पर हुआ है? तो Ranchi Jharkhand, Ranchi Jharkhand, national literary and intellectual conference, Ranchi Jharkhand. IPC के किस धारा को ताजीरात हिंद, कौन सी दफा को जो अडल्ट्री होता है उसे अब क्राइम नहीं माना है? अडल्ट्री को क्राइम नहीं माना है, अडल्ट्री को क्राइम नहीं माना है। जो अडल्ट्री होती है उसे क्राइम नहीं माना। सुप्रीम कोर्ट ने किस, बिल्कुल सही, आईपीसी की कौन सी धारा को क्राइम नहीं माना? तो अडल्ट्री का मतलब है कि पत्नी यदि शादी के अलावे भी कहीं पे संबंध बनाती है तो वो अब क्राइम नहीं है, धारा चार सौ सत्तानवे के तहत, आईपीसी चार सौ सत्तानवे के तहत।
आईपीसी 1860 से लागू हुई है, 1860 से। आईपीसी भारतीय दंड संहिता या इंडियन पीनल कोड या ताजे राते हिंद दफा चार सौ सत्तानवे के तहत। कुल इसमें आईपीसी में 511 धारा होती हैं। इसे यूपीएसआई के लिए पढ़ाएंगे हम लोग, बहुत ही डीप। और 511 तो धारा होती हैं और 23 चैप्टर होते हैं। मजा आता है बेसिक लॉ पढ़ने में। चलिए अगला आ जाता है एक धारा 377 भी आईपीसी की, वो उससे जुड़ी हुई है, क्या नाम है उसका? उस भारतीय का नाम बताइए जिसे United Nation of the United Nations द्वारा champions of the earth award दिया गया है। चैंपियंस ऑफ the earth, एक तो कोचीन एयरपोर्ट को मिला है, कोची एयरपोर्ट, और दूसरा किसे मिला है? ये ये मिला है हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को। Champions of the earth award Narendra Modi ji को, नरेंद्र मोदी जी को। आगे आ जाता है C S I R, C S I R विद्या द्वारा विज्ञान और प्रौद्योगिकी के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार, शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार ये किसको दिया गया? शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार किसको दिया गया बताइए? कई कैटेगरी में दिया जाता है ये, ये बच्चा कई कैटेगरी में दिया जाता है। इंजीनियरिंग कैटेगरी में, बायोलॉजिकल कैटेगरी में, केमिस्ट्री की कैटेगरी में, अर्थ साइंस की कैटेगरी में, mathematical, medical science, engineering, physics, कई कैटेगरी में दिया जाता है। तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी क्षेत्र में, साइंस एंड टेक के क्षेत्र में किसको दिया गया है? डॉक्टर थॉमस पुकाडिल को दिया गया है, डॉक्टर थॉमस पुकाडिल। इसी तरह बायो में गणेश, तो बायो गणेश याद रख सकते हो, सर लगाया था बायोलॉजी में। केमिस्ट्री में राहुल बनर्जी, तो आईआईटी जी केमिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट होती है। उसके बाद में आ जाता है अर्थ एटमॉस्फेयर ओशन में मादी नैनी वेंकट रत्नाम, तो रत्न कहाँ से निकलते हैं? धरती से निकलते हैं। इंजीनियरिंग में अमित अंगलवाड़, अश्विन अनिल गुमास्ते, तो इसका नाम इतना है क्या इंजीनियरिंग बड़े नाम वाले कर पाते हैं। मैथमेटिक्स में ये हो जाते हैं आपके अमित कुमार और नितिन सक्सेना। मेडिकल साइंस में गणेशन वेंकट सुब्रमण्यम और फिजिक्स में अदिति सेन और डॉक्टर अमरीश घोष। तो इस तरह साइंस एंड टेक में किसको दिया गया है? डॉक्टर थॉमस पुकाडिल।
ट्राइब्स इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर, पिछले साल ट्राइब्स इंडिया की ब्रांड एम्बेसडर किसे घोषित किया गया? तो मैरी कॉम जी को ट्राइब्स इंडिया की ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया गया, ट्राइब्स इंडिया की ब्रांड एम्बेसडर। आगे आ जाते हैं पराक्रम पर्व। पराक्रम पर्व नाम की सेना प्रदर्शनी का उद्घाटन कहां पर किया गया? तो पराक्रम पर्व नाम की जो सेना प्रदर्शनी है अर्थात आर्मी एग्जीबिशन है, मोदी जी ने इसका उद्घाटन जोधपुर राजस्थान में किया पिछले साल, जोधपुर राजस्थान में। आगे आ जाता है राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कार। राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कार समारोह में किसको अंतर अनुकूल मैत्रीपूर्ण अर्थात डिफरेंशियली एबल्ड फ्रेंडली, अर्थात जो विकलांग व्यक्ति होते हैं वो भी इसे बहुत ही आराम से देख सकते हैं, उसके लिए बहुत ज़्यादा फ्रेंडली है। तो ये अवार्ड किसको मिला? ये अवार्ड कुतुब मीनार को मिला। ये अवार्ड किसको मिला बच्चा? ये अवार्ड कुतुब मीनार को मिला। ये अवार्ड कुतुब मीनार को मिला कि ऐसी, ऐसा मॉन्यूमेंट जो कि डिफरेंशिएबल्ड लोगों के लिए बहुत हेल्प हो। आगे आ जाता है अहमदाबाद, गुजरात और मध्य प्रदेश के मांडू को, मांडू को best heritage city, Qutub Minar को डिफरेंशियल एबल्ड फ्रेंडली और best heritage walk, Intach heritage walk Delhi chapter और इंदौर हेरिटेज वॉक को दिया गया। Most innovative and unique tourism product, ये 21 gun salute international vintage car rally and concours show और कोरल सफारी ऑफ चेन्नई, इन्हें बेस्ट प्रोडक्ट का अवार्ड दिया गया, यूनिक टूरिज्म प्रोडक्ट। तो डिफरेंशियली एबल्ड ये किसको मिला है? ये मिला है कुतुब मीनार को। जागरण फिल्म फेस्टिवल के नौवें संस्करण में भारतीय सिनेमा का प्रतीक पुरस्कार अर्थात icon of Indian cinema, icons of Indian cinema का प्राइज ये किसको दिया गया? आइकन्स ऑफ इंडियन सिनेमा, बिल्कुल सही, ये दिया गया पंकज कपूर जी को। आइकन ऑफ इंडिया ये किसको दिया गया? पंकज कपूर जी को। Icon of India Jagran film समारोह में icons of Indian cinema award Pankaj Kapoor ji को दिया गया। आगे आ जाती है एशियाई योग, एशियाई योगा फेडरेशन, जो एशियन योगा स्पोर्ट्स चैंपियनशिप है, एशियन योगा स्पोर्ट्स चैंपियनशिप ये कहां पर आयोजित की गई पिछले साल? ये कहां पर आयोजित की गई? एशियन योगा फेडरेशन ये कहां पर आयोजित की गई? तो बच्चा ये तिरुवनंतपुरम केरल में आयोजित की गई। कहां पर आयोजित की गई? तिरुवनंत केरल, जिसे एशियन योगा फेडरेशन द्वारा स्टार्ट किया गया है। कहां पर? तिरुवनंतपुरम, केरल। आगे आ जाता है विश्व रेबीज दिवस। विश्व रेबीज को हाइड्रोफोबिया भी कहते हैं, रेबीज को हाइड्रोफोबिया भी कहते हैं। इससे इंसान पानी से डरने लगता है। किससे डरने लगता है? पानी से डरने लगता है। इतना डर हो जाता है कि अपनी राल से, आंसू से भी डरने लगता है। तो 28 सितंबर को जो पिछले वर्ष का रेबीज दिवस था, इसकी थीम क्या थी? इसकी थीम क्या थी? Rabies share the message save a life. Rabies share the message save a life, ये इसकी थीम थी। Rabies share the message save a life. और लुइस पास्चर ने इसका टीका बनाया था। लुइस पास्चर जी ने रेबीज के टीके का, जो कुत्ता आदि काटने पर, घोड़ा वगैरह काट ले तब भी रेबीज हो सकता है, तो हमें इंजेक्शन लगाए जाते हैं ना, पहले चौदह, अब तो तीन चार लगते हैं। तो रेबीज का जो इंजेक्शन है वो वैक्सीनेशन टीका, उसका आविष्कार लुइस पास्चर ने किया था। आगे आ जाते हैं, रामनाथ कोविंद जी ने महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छता सम्मेलन, महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छता सम्मेलन का उद्घाटन कहां पर किया है? अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छता सम्मेलन का उद्घाटन कहां पर किया है? अंतर्राष्ट्रीय international sanitation convention, international sanitation convention, तो ये किया गया है नई दिल्ली में। कहां पर किया गया बच्चा जी? नई दिल्ली में। इंटरनेशनल सैनिटेशन कन्वेंशन, इसका उद्घाटन नई दिल्ली में हुआ है। आगे आ जाते हैं, H D R F, state disaster relief force में पहले केंद्र सरकार पिछहत्तर परसेंट देती थी, पिछले साल इसे बढ़ाकर कितना कर दिया गया? केंद्र सरकार अब नब्बे परसेंट योगदान देती है। जो एस डी आर एफ होती है, state disaster response fund, state disaster respond fund, अर्थात राज्य आपदा प्रतिक्रिया कोष, जैसे कहीं पर बाढ़ आ जाए तो उससे जो सहायता दी जाती है उसमें केंद्र सरकार ने बढ़ाकर अपना हिस्सा नब्बे परसेंट कर लिया गया। आगे आ जाता है भारत का पहला मक्का महोत्सव। मक्का मतलब जो गेहूं मक्का आदि होते हैं, कॉर्न फेस्टिवल कहां पर आयोजित किया गया? भारत का पहला कॉर्न फेस्टिवल, तो बच्चा ये मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा, छिंदवाड़ा एक ऐसा जिला है मध्य प्रदेश में जो मक्का के लिए सबसे ज्यादा, मक्का के लिए ज्यादा फेमस है। और भारत में भी मक्का सबसे ज्यादा कहाँ पे होती है? मध्य प्रदेश में होती है। तो यही मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में बच्चा आपका मक्का महोत्सव शुरू किया गया, मक्का महोत्सव शुरू किया गया। आगे आ जाते हैं कि पिछले साल रेल मंत्रालय ने किसके सहयोग से पिछले साल रेल मंत्रालय ने किसके सहयोग से अपनी पहली रेल हेरिटेज डिजिटाइजेशन प्रोजेक्ट शुरू किया? रेल हेरिटेज डिजिटाइजेशन अर्थात रेलवे की जो भी यादें हैं उसे डिजिटल रूप में सेव करने के लिए गूगल आर्ट्स एंड कल्चर के साथ मिलकर, गूगल आर्ट एंड कल्चर के साथ मिलकर ये रेलवे डिजिटाइजेशन प्रोजेक्ट शुरू किया है, रेलवे हेरिटेज डिजिटाइजेशन। आगे आ जाता है विश्व हृदय दिवस, ये कब मनाया जाता है? विश्व हृदय दिवस जो कि 29 सितंबर को मनाया जाता है। इस बार इसकी थीम क्या थी? World, world tourism day, world maritime day और वर्ल्ड हार्ट डे, ये तेईस, ये 29 सितंबर को ही मनाए जाते हैं। आपको बताना है इसकी थीम क्या है। माई हार्ट योर हार्ट, मेरा दिल तेरा दिल, अर्थात मेरा दिल और तुम्हारा दिल, माई हार्ट योर हार्ट। 29 सितंबर को मनाया जाता है वर्ल्ड हार्ट डे, मेरा दिल तुम्हारा दिल, माई हार्ट योर हार्ट। इसी दिन मैरीटाइम डे भी मनाया जाता है। इसी दिन मैरीटाइम नहीं, मैरीटाइम डे तो September 27 को मनाया जाता है। लिख लीजिए, मैरीटाइम डे September 27 को मनाया जाता है और world tourism day, world tourism day ये भी 27 सितंबर को मनाया जाता है। वर्ल्ड टूरिज्म डे ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, 27 सितंबर को मनाया जाता है, जबकि 29 को मनाया जाता है वर्ल्ड हार्ट डे। विश्व समुद्री दिवस ये कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 27 सितंबर। पिछली बार इसकी थीम क्या थी? हमारी विरासत बेहतर भविष्य के लिए बेहतर नौवहन, our heritage better shipping for a better future. तो international maritime day, world maritime day ये कब मनाया जाता है? September 27। विश्व पर्यटन दिवस ये भी कब मनाया जाता है? सितंबर 27। और इस बार इसकी थीम क्या थी पिछले साल? पिछले साल इसकी थीम थी tourism and the digital transformation, tourism and the digital transformation, पर्यटन और डिजिटल परिवर्तन। लास्ट रह गया 30 सितंबर का, उसे भी कर लेते हैं। किस विश्वविद्यालय को टाइम्स हायर एजुकेशन की रैंकिंग में पिछले साल नंबर 1 दिया गया था, नंबर 1 पर रहा था? तो ये था Indian Institute of Science Bangalore, IISc Bangalore. Times higher education ranking में नंबर 1 पर रहा था भारत की ओर से, नंबर 1 पर रहा था भारत की ओर से। तो ये हो जाता है बच्चा आपका 30 सितंबर एंड। फिर से मेरी सुन लीजिए, बच्चा जून से स्टार्ट किया है, मुझे पता है आप लोग शुरुआत में जोश में रहते हो, फिर आपका जोश खत्म हो जाता है। यदि जोश खत्म हो जाता है तो एक चीज सोचिए, दिया, यदि दिए का तेल खत्म, दिए में घी खत्म, तो अंधेरा होता है। तो क्या आप चाहते कि आपके जीवन में अंधेरा आए? जब आप ज्यादा बिल्कुल करीब हो अपने पेपर के, आपको पता है किसी भी वक्त पेपर की डेट्स घोषित हो सकती हैं, तो आपको तो और ज्यादा मेहनत और ज्यादा लगन। कोई व्यक्ति पागल नहीं है कि आपको एक साल का करा रहा है। एक भी क्वेश्चन यदि आपके पेपर में आप बना लेते हो उतनी मेहनत से, तो आपकी यात्रा सफल मानी जाएगी, आपकी जो मेहनत है वो एकदम सही दिशा में मानी जाएगी। तो सभी लोग इन चारों महीने का रिवीजन कर लेना। कल हम लोग 8 बजे से सुबह देखते हैं, 8 से हम लोग जुलाई 2019 का एक वीक करने की कोशिश करेंगे, सेकंड वीक 10 जुलाई या 11 जुलाई तक का, तो उसमें भी रखे रहना। आज का होमवर्क लिख लीजिए, कई सारे हैं। एक तो आपको दूती चंद जी के बारे में बताना है, दूती चंद जी ने किस किस में जीता था। एक आपको ये बताना है दूती चंद जी के बारे में। एक दो क्वेश्चन और जो मैं बीच में, आईआईएससी का संस्थापक किसको कहा जाता है, Indian Institute of Science Bangalore कब संस्था स्थापना की गई। इसके साथ एक दो मैंने बीच में जो आपसे क्वेश्चन पूछे थे वो क्वेश्चन भी आपको बताने की इसका कौन था कैसे था, साथ साथ रिवाइज कर लेना। और एक बहुत रिक्वेस्ट है आपसे कि कल सुबह 11 बजे आपके लिए इंपॉर्टेंट इवेंट है, उसमें आना आप कतई भी ना भूलें। और आप ही का परिवार है, यदि आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करोगे तो और हिम्मत से और ज़्यादा जोश से आपके लिए और बेहतर चीज़ें करेंगे। मंडे से इसमें फिर अक्टूबर शुरू होगा और शानदार पढ़ेंगे अक्टूबर को बिना किसी परेशानी के। तो सभी लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना और यदि अच्छे कमेंट्स करके आंसर देना क्लास कैसी चल रही है और क्या आपके अंदर सूरज जैसा ईंधन भरा हुआ है या एक दिए जैसा तेल। तो बच्चा सूरज के जैसा ईंधन भरो तभी आप लंबे चलोगे। जोश बरकरार रखना, इस बार जीत निश्चित आपकी होनी है। चलिए thank you, जय हिंद, जय भारत, जय Exampur, कर विजय Exampur.